Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। MS Excel 2007 के इस अध्याय में हम सीखेंगे Averageif और Averageifs फ़ॉर्मूलों का उपयोग करना। मान लीजिए हमारी एक फर्म है हर्ष इलेक्ट्रॉनिक्स नाम से। हम टीवी बेचते हैं और ये तीन कंपनियाँ हैं, ओनिडा, एलजी और सोनी, जिनके टीवी हम बेचते हैं। हमारे यहाँ तीन कर्मचारी हैं, राम, श्याम और मोहन। यहाँ पर हर महीने जो हम सेल करते हैं वो दी हुई है और तीनों कर्मचारियों को हर महीने अलग अलग कंपनी के टीवी बेचना होते हैं। जैसे जनवरी में इनके पास ये कंपनियाँ थीं, फरवरी में इनकी कंपनियाँ चेंज हो गई हैं। अब अगर हमको टोटल सेल का एवरेज पता करना हो तो तो हम एवरेज फॉर्मूले का उपयोग कर सकते हैं जो हम आपको पहले सिखा चुके हैं। पर अगर आप चाहते हैं कि इन तीनों कर्मचारियों में से किसी एक कर्मचारी ने एवरेज सेल कितनी की है ये पता करना हो तो हमको Averageif फॉर्मूले का उपयोग करना होगा। मान लीजिए हम जानना चाहते हैं कि राम ने एवरेज सेल कितनी की, तो हम यहाँ पर सबसे पहले राम का नाम लिख लेते हैं ताकि हमको पता रहे कि किसका एवरेज हम निकाल रहे हैं। अब यहाँ पर हम लगाते हैं फॉर्मूला। उसके लिए सबसे पहले हम इक्वल्स टू का निशान लगाएँगे और अब हम यहाँ पर टाइप करेंगे Averageif. ये ब्रैकेट हमने लगाया। सबसे पहले हमको चाहिए रेंज, तो रेंज में ये नाम वाली जो पूरी रेंज है इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। ये नीचे तक जहाँ तक नाम है वो पूरा यहाँ तक हम सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद हमको लगाना है कॉमा। ये कॉमा लगाने के बाद अगली चीज है क्राइटेरिया। क्राइटेरिया जो है वो है हमारा राम। केवल राम के बारे में हम जानना चाहते हैं, इसलिए हम राम वाला जो सेल है उसको चुन लेंगे। अब इसके बाद फिर हम कॉमा लगाएँगे। अब हमको जो एवरेज निकालना है वो किसमें से निकालना है उसकी रेंज चुनना है, तो वो हम ये सेल्स का जो पूरा डेटा है उसको चुन लेंगे। ये सारे सेल सेलेक्ट हो गए और अब ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर राम ने जो एवरेज सेल की है वो यहाँ पर आ गई। तो जिस तरह से हमने राम की एवरेज सेल निकाली है उसी तरह से आप श्याम या मोहन की भी निकाल सकते हैं, बस उसमें क्राइटेरिया की जगह राम चुनने की बजाय श्याम या मोहन चुनेंगे। ये तो हमने पर्सन वाइज एवरेज सेल निकाली। अब अगर हमको प्रोडक्ट वाइज एवरेज सेल निकालनी है, मान लीजिए हम जानना चाहते हैं कि ओनिडा की एवरेज सेल कितनी हुई, तो फिर इस फॉर्मूले का प्रयोग हम कैसे करेंगे वो हम देखते हैं। यहाँ पहले हम लिख देते हैं ओनिडा। अब हम लगाएँगे फॉर्मूला, सबसे पहले इक्वल्स टू, फिर लिखेंगे Averageif, अब ब्रैकेट लगाएँगे अब हमको जो रेंज चुननी है उस रेंज में हम प्रोडक्ट की रेंज चुनेंगे और इसके बाद कॉमा लगाएँगे और अब हमको लेना है क्राइटेरिया, तो क्राइटेरिया में हम चुनेंगे ओनिडा। इसके बाद कॉमा लगाएँगे और अब जो हमको एवरेज निकालना है वो सेल्स में से निकालना है, इसलिए सेल्स का डेटा पूरा चुन लेंगे और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखिए ओनिडा की एवरेज सेल कितनी हुई पूरे साल भर में, ये यहाँ पर आ गया। तो इस तरह से ये अभी हमने देखा Averageif फॉर्मूले का उपयोग और अब हम देखते हैं Averageifs फॉर्मूले का उपयोग। तो Averageif फॉर्मूले की मदद से अभी हमने किसी भी पर्टिकुलर पर्सन की या किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की टोटल जो सेल थी उसका एवरेज निकाला। अब Averageifs फॉर्मूले की मदद से हम किसी भी पर्टिकुलर पर्सन ने किसी भी पर्टिकुलर कंपनी के आइटम की टोटल कितनी सेल की उसका एवरेज हम निकालना चाहते हैं। उदाहरण के लिए हम जानना चाहते हैं कि राम ने ओनिडा कंपनी के एवरेज कितने टीवी बेचे, उसके लिए हम इस फॉर्मूले का उपयोग करेंगे। कैसे, आइए देखते हैं। यहाँ पर हम लिख देते हैं राम और अब हमको फॉर्मूला लगाना है। तो सबसे पहले इक्वल्स टू, इसके बाद हम लिख देंगे Averageifs, ये हमने ब्रैकेट लगाया। यहाँ पर सबसे पहले हमको चाहिए एवरेज रेंज, तो वो जो हमको एवरेज निकालना है वो सेल्स में से निकालना है, इसलिए ये जो पूरा डेटा है उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे और अब इसके बाद लगाएँगे कॉमा। अब हमको चाहिए criteria range one. Criteria range one के लिए हम पर्सन वाला जो कॉलम है इसको पूरा सिलेक्ट कर लेंगे, जो नेम वाला है। इसके बाद हमने कॉमा लगा दिया। अभी हमने क्राइटेरिया रेंज वन तो सिलेक्ट कर ली, अब हमको चाहिए क्राइटेरिया वन, मतलब अब ये जो नामों की रेंज हमने सिलेक्ट की है इसमें से किस व्यक्ति के बारे में हम जानना चाहते हैं, तो ये हमने सिलेक्ट कर लिया राम और इसके बाद फिर हम कॉमा लगा देंगे। अब हमको चाहिए क्राइटेरिया रेंज टू, तो उसके लिए हम ये प्रोडक्ट सिलेक्ट करेंगे। ये पूरा डेटा जो प्रोडक्ट का है ये हम सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद फिर कॉमा लगा देंगे और अब हमको चाहिए क्राइटेरिया टू, यानी प्रोडक्ट्स में से किस प्रोडक्ट के बारे में एक्चुअली हम जानना चाहते हैं, तो ये हम जानना चाहते हैं ओनिडा के बारे में, तो ये ओनिडा को हमने सिलेक्ट कर लिया और अब इसके बाद ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, एंटर प्रेस करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर आ, ये एवरेज आ गया है कि राम ने ओनिडा की जो एवरेज सेल की है वो ये है। MS Excel 2007 के इस अध्याय में हमने सीखा Averageif और Averageifs फ़ॉर्मूलों का उपयोग करना।